So hello everyone, welcome to colossalstudies। मैं Isha shukla आज आपको पढ़ाने जा रहा हूँ क्लास एट्थ का चैप्टर फर्स्ट नहीं सेकंड, जिसका नाम है सेक्युलरिज्म। सो ये मेरी वीडियो का सेकंड पार्ट है। आप मेरी वीडियो का फर्स्ट पार्ट डिस्क्रिप्शन में जाकर या फिर आई बटन पर क्लिक कर कर देख सकते हैं। सो बेसिकली अभी हम लोग कुछ कॉन्सेप्ट्स देखेंगे। पिछली वीडियो में हमने बेसिकली यही जाना था कि सेक्युलरिज्म जो होता है वो एक्चुअल में होता क्या है, और आज की क्लास में हम लोग देखेंगे कि what is secularism in India. India में ये जो सेक्युलरिज्म है, ठीक है, हमने वैसे एक्चुअल में सेक्युलरिज्म का मीनिंग पढ़ा था, बट इंडिया में तो नहीं देखा था ना कि सेक्युलरिज्म कैसा होता है। बट आज हम लोग इंडिया में देखेंगे कि सेक्युलरिज्म जो होता है वो कैसा होता है। सो, अब देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। The Indian constitution mandate that the Indian state be secular. Indian constitution बताता है कि जो इंडिया है वो सेक्युलर है। अब वो कैसे है वो देखेंगे। According to constitution only a secular state can realise its objective to ensure the following. Constitution के अकॉर्डिंग जितने भी नीचे दिए गए हैं, ठीक है, थ्री पार्ट्स दे रखे हैं, ये उन्हीं उन्हीं कंट्रीज में हो सकते हैं, उसी जगह पर हो सकते हैं जो कि सेक्युलरिज्म हो, जहाँ पर वहाँ पर क्या हो, सेक्युलरिज्म हो। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है वो क्या है, that one religion community does not dominate another. मतलब एक जो रिलीजियस कम्युनिटी है पहले रिलीजन की, जैसे इंडिया का एग्जांपल लेते हैं, जैसे मुस्लिम है वो हिंदू को ना डोमिनेट करे या फिर हिंदू मुस्लिम को ना डोमिनेट करे, ठीक है, सब लोग इक्वल रहें। और सेकंड क्या है, that some one member do not dominate other member of the same religion community. ठीक है, एक मेंबर दूसरी कम्युनिटी के मेंबर को डोमिनेट ना करे, उसे परेशान ना करे। सेकंड ये हो गया। थर्ड क्या है, that state does not enforce any particular religion, not take away the religion freedom from the individuals. Third क्या है कि स्टेट उससे उसको एनफोर्स नहीं करेगा, उस पर जोर नहीं डालेगा कि वो क्या वो हो जाए, वो उसको प्रैक्टिस करने से मना नहीं करेगा उसके रिलीजन की, और ना ही उससे उसका रिलीजन फ्रीडम लेगा। The Indian states work in various ways to prevent the above dominations. हमारा जो इंडिया है, ठीक है, इधर बहुत सारी चीज़ें करी जाती हैं ताकि ये जो डोमिनेशन होती है, डोमिनेशन मतलब ये जो दबाना होता है लोगों को, इससे बच सके हम लोग, ठीक है। The first first क्या करता है, it uses strategy of distancing itself from religion. वो क्या करते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ये सोचते हैं, मतलब अगर हमारी गवर्नमेंट किसी एक रिलीजन, रिलीजन को तो नहीं, ठीक है, वो चाहती है कि ना कोई भी रिलीजन एज जैसे बोलते हैं ना कि बड़ा ना माना जाए, तो क्या करती है गवर्नमेंट ज़्यादातर ना रिलीजन के जो मेथड्स होते हैं, रिलीजन की जो चीज़ें होती है रिलीजन से रिलेटेड, उनमें पड़ती ही नहीं है, ठीक है, वो उनसे कई दूरियां बनाकर रखती है ताकि लोगों को ये ना लगे कि उनकी जो गवर्नमेंट है वो किसी एक रिलीजन को एज अ ऑफिशियल रिलीजन मान रही है। The Indian state is not ruled by a religious group and not does it support any one religion. जो इंडियन स्टेट है या फिर इंडियन की जो इंडिया की जो गवर्नमेंट है वो किसी एक रिलीजन को रूल भी नहीं करती और ना ही किसी एक रिलीजन को सपोर्ट करती है। In India government space like laws, code, policies, strategies. अगर इंडिया का माना जाए तो गवर्नमेंट ने पता है किस किस चीज़ों से दूरी बना रखी है? कोर्ट से दूरी बना रखी है, पॉलिसी स्ट्रेटेजी से। Government school and officers are not suppose to display the promote of any religion. Government schools जैसे हो गए या फिर कुछ भी ले ले, ठीक है, वो किसी एक रिलीजन को प्रमोट नहीं कर सकते हैं। जैसे अगर हम लोग देखें कि अगर किसी कोई गवर्नमेंट स्कूल बना, ठीक है, और उनको क्या बोल दिया कि ना वो एक रिलीजन को सपोर्ट कर रहे हैं, उन्होंने क्या किया, वो सिर्फ आ, सरदारों को सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये तो गलत हो जाएगा ना, ठीक है। तो ऐसा कोई भी गवर्नमेंट स्कूल नहीं बनाया जाता जिसमें किसी एक रिलीजन को सपोर्ट किया जाए, और ऐसे स्कूल बनते हैं जहाँ पर सारे रिलीजन्स को इक्वल इंपॉर्टेंस दी जाए। In an Indian government school Seemapur, student wants to celebrate a religious festival. अब एक स्कूल है, ठीक है, गवर्नमेंट स्कूल है सीमापुर में, वहाँ पर जो बच्चे हैं वो क्या चाहते हैं कि वो एक रिलीजियस फेस्टिवल सेलिब्रेट करें। अब यहाँ पर रिलीजियस फेस्टिवल का क्या मतलब हो गया, जैसे दीवाल दीपावली तो नहीं, ठीक है, हम लोग कोई और ले लेते हैं, जैसे आ, जैसे हो गई छठ पूजा हो गई, ठीक है, और या फिर वो क्या बोलते हैं ईद हो गई, ठीक है, वो स्कूल में सेलिब्रेट करें, या फिर कोई सिखों का त्यौहार हो गया। तो गवर्नमेंट हाई स्कूल, यहाँ पर ये पिक्चर दे रखी है, ठीक है, बच्चे क्या बोल रहे हैं वो पढ़ते हैं। Sir there is a big religious festival next month. Next जो मंथ आएगा, ठीक है, उसमें बहुत बड़ा रिलीजियस फेस्टिवल आने वाला है sir. We we have never celebrate in school, हमने कभी कोई रिलीजियस फेस्टिवल स्कूल में नहीं सेलिब्रेट किया। Can we do this year, क्या हम लोग इस साल इसे सेलिब्रेट कर सकते हैं? अब जो सर होते हैं वो क्या बोलते हैं, I am afraid that it is possible Rakesh, मैं बहुत ज़्यादा दुखी हूँ कि ये जो है ये चीज़ नहीं हो सकती है। This is a government school, ये एक गवर्नमेंट स्कूल है। We can not give importance to one religion, हम लोग किसी एक रिलीजन को इम्पोर्टेंस नहीं दे सकते, ठीक है। We can not give importance to one religion. Private school में do that, government school don't celebrate any one religion festival in the school permission. Private जो स्कूल्स होते हैं, ठीक है, वो जनरली ऐसा कर सकते हैं, बट जो गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं वो ऐसा बिल्कुल नहीं कर सकते, वो किसी एक रिलीजन को सपोर्ट नहीं कर सकते। Okay, most religious festivals are public day so that we can not celebrate these at home. और ज़्यादातर जो रिलीजियस फेस्टिवल होता है वो पब्लिक डेज पर होते हैं, ठीक है, और उस दिन हमारी छुट्टी होती है, ठीक है, तो उससे हम लोग स्कूल में नहीं सेलिब्रेट कर सकते। अब ये दोनों क्या बोल रहे हैं रास्ते में चलते चलते, I I never thought of this way, I guess I can celebrate it outside the school. मुझे लगा था कि मैं स्कूल में सेलिब्रेट कर लूँगा, बट ऐसा नहीं है, हमें इसे outside of the school celebrate करना पड़ेगा। Anyway we are planning to celebrate it our locality. कोई बात नहीं, हम लोग इसे अपनी लोकेलिटी में सेलिब्रेट करेंगे। चलो स्टार्ट करते हैं। In the above story board the celebration of religious festival within the school would have a violation of the government policies and treatment और रिलीजन इक्वली। तो हमने उन लोगों ने बेसिकली हमने जो स्टोरी ऊपर पढ़ी उससे हमें ये पता चलता है कि वो जो स्कूल था वहाँ पर एक रिलीजियस फेस्टिवल था, वहाँ पर वो नहीं सेलिब्रेट करा। अगर वो जैसे अगर वो होती ईद होती, ठीक है, उन्होंने बोल दिया कि स्कूल में सेलिब्रेट करते हैं, उन्होंने मना क्यों करा होगा? क्योंकि अगर वो ईद को स्कूल में सेलिब्रेट करते तो ऐसा लगता कि वो वहाँ पर सिर्फ मुस्लिमों का त्यौहार सेलिब्रेट करा जाता है, ठीक है, जिससे जो मुस्लिम है उनको थोड़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिल जाती। तो उन लोगों ने क्या किया है, किसी भी रिलीजन को ना प्रमोट करने के लिए उन्होंने उस फेस्टिवल जो था उसको सेलिब्रेट भी नहीं किया और उस दिन छुट्टी रख दी ताकि वो लोग अपना त्यौहार अपने आप ही मना ले, स्कूल में ना बनाएं, ठीक है। तो ये तो बहुत अच्छा किया। Government schools can not promote any one religion either in their morning prayer और through religion celebration. Government schools जो हैं वो किसी एक रिलीजन को प्रमोट नहीं कर सकते, चाहे वो मॉर्निंग प्रेयर हो या फिर रिलीजियस सेलिब्रेशन हो, ठीक है। अब मॉर्निंग प्रेयर में तो हमने जनरली सुना होगा, ठीक है, बट मॉर्निंग प्रेयर बेसिकली यही होती है ताकि हमारा जो दिमाग है वो फ्रेश हो जाए। और रिलीजियस फेस्टिवल पर भी हम लोग कोई ऐसा गाना नहीं गा सकते जो किसी रिलीजन को प्रमोट कर रहा हो, ठीक है। These rule does not apply to private schools. But अगर उसी जगह हम लोग देखें प्राइवेट स्कूल्स, वहाँ पर क्या होता है, कभी कभार, कभी कभार नहीं, हमेशा जो भी रिलीजन वो लोग फॉलो करते हैं उस रिलीजन को वो वहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है। तो हमने देख लिया। The second way in India secularism work. First way तो हमने देख लिया कि इंडिया में सेकुलरिज्म को कैसे रखा जाता है, स्कूलों में नहीं सेलिब्रेट होता। अब जो सेकंड वे है उसे भी पढ़ लेते हैं एक बार। The second way in which Indian secular work is to prevent the above domination through strategies of inference. अब जैसे कि हमने पहला वाला वे पढ़ा, उसी के थ्रू दूसरा एक स्ट्रेटजी अपनाती है इंडियन गवर्नमेंट, ऐसी स्ट्रेटजी जिसमें वो क्या करती है, घुसती है मामलों में, ठीक है। This mean that in order to respect the sentiments of all religion, इस ऑर्डर में ताकि कोई भी रिलीजन हर्ट ना हो, ठीक है, not interfere within the religion practice, the state make central expression for the religious. अब क्या किया, देखो सीधा सीधा इसका मतलब ये है कि अगर गवर्नमेंट ना ज़्यादातर रिलीजियस मामलों में पड़ती नहीं है, ठीक है, बट अगर उनकी कोई डिग्निटी पर आ जाती है, जैसे अगर हम लोग देखें एक पंजाबी, ठीक है, वो सर पर टोपी पहनते हैं या फिर ये मैं, मैं इनका नाम नहीं जानता, ठीक है, ये जो पगड़ी होती है, ठीक है, ये पहनते हैं, तो वो उस समय हेलमेट नहीं लगा सकते हैं। तो ग-, इसमें गवर्नमेंट ने तो रूल बना रखा है कि सब लोग हेलमेट लगा कर जाएं, बट ये लोग जो होते हैं इन पर कोई रूल नहीं लागू होता, ठीक है, हेलमेट लगाने का, क्योंकि इनका ये रिलीजन है कि ये लोग हेलमेट लगाएंगे, ठीक है, हेलमेट ना लगाए क्योंकि इन लोग, ये लोग पगड़ी पहनते हैं, ठीक है। अगर उनका मन है तो लगा ले, अगर नहीं है तो फिर कोई बात नहीं है, ठीक है। सो यहाँ पर एक बार देख लेते हैं यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं ये लोग। I hope that you have a helmet, you know that the law in Indian required that we wear one, ठीक है। मेरे को लगता है तुमने हेलमेट पहना होगा, पर तुम्हें पता नहीं है कि इंडिया गवर्नमेंट ने ये बताया है कि हर एक सिटीज़न को हेलमेट पहनना चाहिए। We are not your wearing a helmet, do you want to find. हम लोग यहाँ पर हेलमेट पहनते हैं पर तुमने क्यों नहीं पहना, ठीक है। तो वो जो पंजाबी होते हैं वो क्या बोलते हैं, don't worry I will not be fined, ठीक है, नहीं कोई बात नहीं, मैं मेरे पास फाइन नहीं होएगा।
Hey Parmeet why would you be fined, ठीक है। वो क्या बोलता है कि वो बोलता है कि ना, हैं परमीत तुम में, तुम पर ये, ये फाइन क्यों नहीं लगेगा, हैं। तो वो बोलता है कि ना for Sikhs wearing a pagdi is very important part of our religion. हम लोग सिख हैं और हमारे में पगड़ी पहनना एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है हमारे रिलीजन का, हमारे धर्म का। The government can not force me to wear a helmet, और हमारी गवर्नमेंट हमें फोर्स नहीं कर सकती एक हेलमेट पहनने के लिए। In the above story, Parmeet and Sikh other does not have a wearing a helmet. This is because the Indian state recognized that wearing a pagdi in central of Sikh religion practice and in order not interfere with this allowed to expect in laws. जैसे कि हमने ऊपर वाली स्टोरी पढ़ी तो गवर्नमेंट इस चीज़ में इंटरफेयर नहीं करती है कि उन्हें पगड़ी पहननी है क्योंकि उनका रिलीजन है, इसलिए गवर्नमेंट ये बोलती है कि तुम इस हेलमेट को नहीं पहन सकते, ठीक है, या फिर मत पहनो, तुम्हारा मन है पहनो, नहीं पहनो, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हारी है, क्योंकि तुम्हारे में रिलीजन में लिखा हुआ है कि तुम्हें पगड़ी पहननी ज़रूरी है, तो हम लोग इसमें इंटरफेयर नहीं कर सकते और ज़्यादा, ठीक है। तो बस यही था, ठीक है। तो हमने दो वेज पढ़ लिए, ठीक है, लाइन वाइज उन्हें गिनते जाना, ठीक है। अब थर्ड वे क्या आता है, the third way in which Indian secular work to prevent the domination. So जो तीसरा वे है इस डोमिनेशन को से बचने के लिए इस लिस्ट earlier through the strategy interference, ठीक है, हमने पहले ही पढ़ चुके हैं, जिसमें जो गवर्नमेंट थी वो स्ट्रेटजी बन, बनाती है और ये जो रिलीजियस थिंक होती है इनमें इंटरफेयर करती है। You read already in this chapter about the untouchability, ठीक है, आप लोग इस चैप्टर में ऑलरेडी पढ़ चुके होंगे अनटचेबिलिटी के बारे में। वैसे अनटचेबिलिटी का मतलब क्या होता है, छुआ छूत, ठीक है, छू छूत लिख देता हूँ मैं, ठीक है, छुआछूत, ठीक है, इसे कहा जाता है, ठीक है। वैसे बेसिकली छुआछूत का मतलब क्या होता है, मतलब जैसे बोलते हैं ना कि ये ऊँचा है ये नीचा है, पहले माना भी जाता था कि जो अमीर लोग हैं वो गरीबों को छुएंगे तक नहीं, और अगर वो लोग उनके यहाँ पर एंटर हो जाते हैं गलती से भी उनके इलाके में आ जाते हैं तो पूरे इलाके को शुद्ध शुद्धिकरण होता है, वहाँ पर पानी डाल डाल कर साफ़ किया जाता है, ठीक है। तो ये जो अनटचेबिलिटी है, ठीक है, इसे बचन बन मतलब इसे करना तो नहीं चाहिए, ठीक है। तो इससे बचने के लिए भी गवर्नमेंट ने कुछ बनाया है। This is a good example where where member of the same religion dominate other members within it, जिसमें क्या होता है जो सेम रिलीजन के मेंबर होते हैं, जो अपर कास्ट होती है वो लोअर कास्ट को क्या करती है, डोमिनेट करती है। जैसे पहले में, पहले का जो टाइम था उधर पंडितों को ज़्यादा मान्यता दी गई थी, ठीक है, और जो आ, जैसे हो गए दलित हो गए उन्हें कम, ठीक है। तो इसमें क्या था, पंडित जो लोग होते थे वो दलितों को क्या करते थे, डोमिनेट करते थे। In order to prevent this religion based exclusion and discrimination of lower caste, the Indian government ban untouchability, ताकि ये जो ये जो क्या है, ये डोमिनेशन है, इसे प्रिवेंट कर सके, इससे बच सके। तो इंडियन गवर्नमेंट ने क्या किया है, अनटचेबिलिटी को बैन कर दिया है इंडिया में, ठीक है। This is in this instance, इस एग्जाम्पल के through the state is interfere, ये जो हमारी कंट्री है, ठीक है, इसके थ्रू हमारी कंट्री हमारे रिलीजियस फ्रीडम में घुसती है और इससे हमें क्या बच, इससे क्या करती है, हमें बचाती भी है, ठीक है। सो, तो फिर हम लोग अब नेक्स्ट पैरा पर आ जाते हैं, ठीक है। हमने तीनों की तीनों बार पर पढ़ लिए, ठीक है, कि कैसे हमारी जो गवर्नमेंट होती है वो हमें ये जो रिलीजियस की, ये जो रिलीजियस सेक्युलरिज्म है वो कैसे हमारी कंट्री में इस्टेब्लिश करती है और हमें बचाती है, ठीक है। तो अब नीचे आ जाते हैं, the interference of state can also be in the form of support. ये जो इंटरफेरेंस है ये स्टेट के थ्रू, स्टेट मतलब यहाँ पर स्टेट का मतलब क्या है, गवर्नमेंट है, ठीक है, गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये जो गवर्नमेंट इंटरफेयर कर रही है, ठीक है, can also be form through support, ये एक सपोर्ट भी कहलाया जा सकता है। The Indian constitution guarantees that the right to religion communities to set up their own schools and college. हमारा जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है वो क्या बताता है कि जो हमारा, हमारी जो कम्युनिटीज़ हैं, ठीक है, चाहे वो हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, कोई भी अपना स्कूल बना सकता है, ठीक है, कहीं, कहीं पर भी नहीं, मतलब उनकी अपनी जगह होनी चाहिए, तो वो वहाँ पर अपना स्कूल बना सकता है। It's also given them financial aids and non preference basis, ठीक है। और ये क्या करते हैं, ये लोग उन्हें फाइनेंशियल एड्स भी देते हैं। एड्स मतलब क्या होता है, सपोर्ट या फिर हेल्प लिख लो, ठीक है। तो ये उन्हें हेल्प भी प्रोवाइड करते हैं इन चीज़ों के लिए। So in what way Indian secularism different from that in order of democracy, ठीक है। इंडियन स्टेट कैसे डिफरेंट है, अ, क्या बोलते हैं बाकी स्टेट के सेक्युलरिज्म से, ठीक है। इंडिया में जो सेक्युलरिज्म है बाकी देशों के सेक्युलरिज्म से क्यों डिफरेंस है, वो हम लोग इस पैरा में देखेंगे। ओके, स्टार्ट करते हैं इसे। सो बेसिकली इंडियन जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बाकी के से डिफरेंट क्यों है, क्योंकि अगर यूएसए में देखें तो गवर्नमेंट उनके रिलीजियस में इंटरफेयर नहीं करती है, ठीक है, उन्हें बिल्कुल सपोर्ट नहीं करती है। तो यहाँ पर हमारा पूरा चैप्टर जो है वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। सो अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, मेरे कमेंट सेक्शन पर लिखना मत भूलना, ठीक है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और साइड में जो बेल आइकॉन वाला बटन है उसको प्रेस कर देना, जिससे आपको मेरी जो डेली नोटिफिकेशन हैं वीडियोज़ की वो मिलती रहे। Thank you.